जब उनको लेने के लिए आये हैं विश्वामित्र दश्रत के पास तो विश्वामित्र से दश्रत ने पूछा कि आप तो इतने तेजस्वी राजरिशी हैं थोड़ा सा जल लेकर छिड़केंगे तो राक्षासों का नाश हो जाएगा आप मेरे बेटे को क्यों ले जाना चाहते हैं विश्वामित्र ने का मैं रिशी हूँ मुझे क्रोध वर्जित है मैं क्रोध नहीं कर सकता तुमारा लड़का मर्यादा पुरुष उत्तम है पुरुष उत्तम मतलब पुरुषों में उत्तम देवताव में उत्तम नहीं, पुरुशों में उत्तम, इसलिए मैं उसे ले जाता हूँ, ताकि वो जो मुझे कराना है वो कर सके, दशरत में फिर भी मोह है, राम में मोह नहीं है, दशरत साथ बार राम का नाम लेकर प्रान छोड़ गए, भई आप ही ने तो वर्दान लिया आप ही पैजास पे लड़का बाहर गया है, खुद को कंसोल करो, खुद को कंशो करो, लेकिन Mais सही कहते है तो मथास कहती है कि राम, राम, कह राम, कह राम, कह राम, कह राम , कै वाश के बात , बूप गयो, सुरधाम , राजा, बगवान के ऊंड़ा गया, और इसके बाद भी लोब बना रहा अपने बेटे को लेकर जब रावन कवद कर लिया राम ने तो आकाश में सब देवता है तो राम के पिता दशरत भी आए और मरने के बाद भी बेटे से प्रेम बना रहा बताईए राम ने देखा कि सब लोग मुझे प्रणाम कर रहे हैं यह जो मेरे पिता हैं यह कुछ ज्यादा भावू खो रहे हैं आसू बह रहे हैं काप रहे हैं बड़े खुशे हैं फूल फेक रहे हैं राम को लगा कि अंदर मोह रहे गया मोक्षनी मिलेगा इसलिए कितनी अद्बुत पंक्ति गोस्वा में जने लिखी है आसा शायद इश्वर ऐसे बच्चे सबको दे इश्वर पिता दे ना दे ऐसा है बच्चा सबको दे अपने पिता को बड़ी कडियांखों से देखा राम ने गोस्वा में जने लिखे चिताई पिताई दीने द्रड़धर्मा पिता को पुड़ी कठोड दुष्टी से देख कर का कि भाई अब दिवंगत हो गये हो अब मैं क्या आपका पुत्र और क्या मेरे पिता अब आप इन देवताओं के साथ निर्मुक्त हो कर रहे हैं जो बन्धा रहे वो मानव और जो मुक्त हो जाए वो देवता इसलिए राम चाहते हैं कि उनके पिता मुक्त हो जाए राम वन जा रहे हैं पूरी अउध्या आंसों से भरी हुई है गोश्वामी जे लिखते हैं तापस वेश विशेश उदासी चोहदे बरस राम वन वासी चोहदे साल के लिए राम वन जा रहे हैं अगर कभी समय मिले तो श्रिमत बालमी की रामायन का वो तीन पेज पढ़ना जहां कोशल्या अपने बेटे को समझा रही है अद्भुत है वो रोती जा रही है और समझा रही है कोशल्या का स्वस्तिवाचन गोश्वामी जी लिखते हैं कि बंदहु कोशल्या दिशी प्राची प्राची दिशा पूरभ दिशा जैसी न कौश अप्रणाम करता हूँ, क्यों जिसकी कोख से ये सूर्य पैदा हुआ है, शूर्य कहां से निकलता है, पूरभ से निकलता है, कीरति, जासो, सकल, जग, माची, कोश अल्या स्वस्ति वाचन कहती हैं, बरा हुआ कंठ है आंसू बह रहे हैं और राम से कहती है कि हे राम जंगल में प्रकरती तेरी सरिसरपों से रक्षा करे सांपों से रक्षा करे कहती है कि इंद्र तेरी रक्षा करे मरुचु तेरी रक्षा करे वरुण तेरी रक्षा करे और बेटा जो जो तेरी रक्षा करता जंगल में और जहान में नगर में रास्ता कौन सा हो तू जिसका प्रतीक है सत्र उसी के रास्ते पर चलना और फिर एक बात कहती है और चिंता मत कर जिस धर्म की तू रक्षा करता है वो धर्म तेरी रक्षा करेगा तु नाम तु उसी मार्बड पड चलो जो सत्व हूं कल्यान कारी हो वो तुमारी रक्षा करेगा ऐसे राम का निर्मान ऐसे परिवार के साथ हुआ है उनके चारों तरफ जो परिजन है जो उनके लोग है राम के भाई भरत जिन पर सबसे कम चर्चा होती है सबसे कम भरत पर बोला गया है लक्षमन उनके साथ 24 गंटे रहते हैं शत्रुगन पर तो कमी बोला गया है भरत पर सबसे कम बोला गया है सरस्वती ने देवताओं के कहने पर मंथरा की बुद्धी भेड़ दी सरस्वती ने देवताओं के कहने पर कहके ही कि बुद्धी भेड़ दी लेकिन जब भरत ने कहा कि मैं भाईया को वापिस लेने जा रहा हूं तो देवताओं में खलबली मच गई बोले यार अभी तो गया है ये और इसको लेने ही चल दिया और राम भावुद भी ये इसके प्रेम में वापिस ना आ जाएं तो देवताओं में सरस्वती को कहा कि तुम जड़ा बात कर दो तो क्या कहती है सरस्वती देवताओं से कहती है कि एक हजार आखें होने के बाद भी जिसको सुमेरू न दिखता हो तुम मूर्खो क्या मोसो कहत भरत मती फेरें मुझसे कहते हो भरत की मती फेर दूँ दुनिया में किसी की भी बुद्धी ब्रष्ट कर सकती हूं भरत की बुद्धी ब्रष्ट नहीं होती मेरे करमें भरत जब भाईया को ढूंडते हुए निकले तो पूरे खांदान को लेकर निकले भरत ने का किसी की तो मान लेंगे कोशल्या की मान लेंगे ससुर को भी लेकर गए जब पहली रात भरत वही रुके जहां राम रुके थे भरत द्वाज के अश्रम में सुबह चलते समय भरत संकोच में थे तो भरत द्वाज ने कहा कि राजन, चुकि राजा हो चुके थे, आपके चहरे पर संकोच है, तो भरत ने डरते वे कहा कि महरिशी मैं डरा हुआ हूँ, मेरी मा ने इतनी बत्तमीजी की बाद कर दी, मैं बाहर था, भरत को नहीं बताया गया था कि पिता दिमंगत हो गया है, भरत को संदेश भेजा गया था तो उसमें यह नहीं कहा गया था कि पिता एक्सपायर कर गया, यह कहा गया था कोई एमर्जेंसिय घर आओ, अयोद्या के बाहर नदी ग्राम में इनके पूरवजों का एक मंदिर था, जहां इनके पूरवजों की प्रतिमाय लगी हुई थी, मांधाता की, दिलीब की, रगु की, अज की, नहुष की, वहाँ भरत राश्ते में रुके अपनी सेना के साथ पूरवजों का पूरवजों का पूरवजों का पूरवजों का। पुरोईत ने हाथ में थाली दी तो पहले इसका पूजन प्रतु जो सबसे पहले इनके कारण ये प्रत्वी कहलाती है इनके घर के पिर मांधाता का पिर राजा बली का जिन्होंने अपना मास दे दिया था रंतिदेव का पूजन करते करते अज रगु दिलीब तक आये और जैसे ही उन्होंने अगली मूर्ती देखी तो देखी पिता जी की मूर्ती तेज तो थे ही उन्हेंने पुरोईट की तरह देखा कि ये क्या पुरोईट की आख में आसूस ने कहा कि महराज नहीं रहे और भरत के हाथ से थाली चुट गई भरत ने का मुझे किसी ने बताया कि उन्हें कि पिता जी दिवंगत होगे क्या हुआ था बोले राम को बनवास मिल गया भाईया को बनवास क्यों मिल गया आपकी मा ने मांग लिया भरत घोडा दोडाते हुए आयुध्या तक पहुँचे रोते हुए सोचके देखिए भरत जैसा भाई भरत्त्रि तुमे राम किसी का उधारन नहीं देते लक्षमण का भी नहीं देते जब हन्मान को गले लगाते हैं तो ये नहीं कहते कि तुम लक्षमण जैसे भाईया हो मेरे तो मोही प्रिया ही भरत संभाई देना हुआ है जब कोई प्यारा उधारन हमने दिया है सिर्फ तुमारा उधारन कि बढरत ज्वाजर से बधरत ने पूछा कि भाया मुझे माफ कर देंगे न कि मैंने इतनी बड़ी गलती की एक ऐसी गलती जो भरत ने की नहीं उसके परश्चताप में मान इतनी गल्ती कि मुझे माफ तो कर देंगे भरदवाज ने कहा हे राजन मुझे पता नहीं कि तुम्हारे बड़े भाई तुम्हें कितना प्रेम करते हैं नहीं लेकिन जब मों यहां से जा रहे थे और सुबह के समय उन्होंने गंगा पार करने के लिए पुरोहित को बुलाकर स्वस्ति वाचन का मंत्र किया तो बड़े खुश थे प्रसन में थे कि मैं वनवास पे जा रहा हूं चेहरे पे मुस्कुराहट थी लेगिन पुरोहित ने हाथ में जल दिया और जैसे ही पुरेत के मंतरों के बीच में निकला कि जंबुद्वी पे भरत खंडे और जैसे ही भरत सुना राम के हाथ से जल गिर गया और वो जमीन पर गिर पड़े और हाय भरत हाय भरत चिल्दाने लगे इतना प्रेम तुम्हे राम करते है राम करुणा से भरे हुएं इसी निये करुणा निधी है इसलिए कहता हूँ कि इस कहानी से पॉलिटिक्स सीखिए इस कहानी से स्टिटेजी सीखिए इस कहानी से हुमन वैल्यूस सीखिए फैमिली वैल्यूस सीखिए और जो राजनीती में लोग काम करते हैं उनसे भी अनुरोध है कि सदा जन्रता की भावनाई ही सत्य नहीं होती इस देश का पहला लोक तंत्र का मानक गड़ा राम ने जिसने कहा कि जन्रता ही सदेव सत्य नहीं है नीत सत्य है मैं इसको सिद्ध करके बताऊँगा आब आपको जब राम जंगल गए तो सब दुखी थे सब परिशान थे हर आदिम उन्हें लोटाना चाहता था अगर राम उसी दिन लोटाते तो सब खुश हो जाते लेकिन राम ने जन्मत का सम्मान ने किया नीती का सम्मान किया जब पहली बार सित्रकूट पहुंचे तो वन देवी उनका स्वागत करने के लिए आई वन देवी ने पूछा कि आप मिरे यह विश्वाम करने आए हैं मैं आपके लिए क्या कर सकती हो तो राम ने क्या मांगा होगा सोचो राम ने कहा कि हे वन देवी बाकी सब ठीक है निभा लेंगे पनकुटी बना लेंगे पलपूल खा लेंगे जिस रास्ते से मैं आया हूँ उसके कांटे हटा देना वंदेवी ने कहा कि आप तो आचुके अब कांटे हटाऊं ना हटाऊं इससे क्या राम ने उत्तर दिया वो आपकी आख बिगोने के लिए काफी है राम ने कहा कि मेरी तो कोई दिक्कतनी है मेरे पैर में कांटे लग गए पर मुझे डूड़ता डूड़ता मेरा भाई भरत इसी रास्ते से आएगा उसको कांटे ने चुबने ज़िए कांटे अटागे तो वंदेवी को जिग्यासा हुई वंदेवी ने कहा कि यथा अग्या पैति महराजह है महराज आपने जो अग्यादी में कर दूंगी एक छोटी सी मेरी जिग्यासा है क्या आयोध्या का राजा आयोध्या की चत्रुंगणी सेनाओं का सेनापती दशरत का पुत्र राम का छोटा भाई भरत इतना नाजुक है कि रास्ते में चलेगा तो उसके कांटे चुब जाएंगे राम ने कहा नहीं वो तो वज्ज्र के समान है उसकी च्छाती से तूट कर तो इंदर का वज्ज्र तूट जाता है ये कांटे उसे परेशान नहीं करेंगे वंदेवी ने का फिर क्यों हंटा दूं वोले परेशानी यह है कि जब उस रास्ते पर आएगा अगर एक काटा भी चुभा तो उसका दिल यह सोच कर तूट जाएगा कि मेरे कारण मेरे भाईया को इन कांटो को जेलना पड़ाया थी बिना चपनों के भरत चले और जब चले तो भाई म्रदू भूमी सकुचि मन मन ही भूमी भी संकोच से भर गई को मल चरण चलत बिन पन ही को मल चरण चलत बिन पन ही भाई म्रदू भूमी सकुचि मन मन ही इसका मतलब ये है कि भगवान स्वेम कष्ट सह सकते हैं पड़ जो उन्हें प्रेम करता है वो कष्ट सहे उन्हें स्विकार में चित्रकूट में रात्री का समय है चांदनी खिली हुई है चंद्रमा निकला हुआ है ये वो पल था जहां से राम की कहानी पलट सकती थी अगर दशरत के अंधेरे कक्ष का एक निरणे राम को इस जंगल तक लाया है मित्रो तो आज इस पूर्ण मासी के चांद के नीचे का राम का एक निरने राम को वापिस अध्या ले जा सकता या लंका ले जा सकता ये वो रात थी मुझसे कोई पूछता है कि राम कथा कि सबसे महत्वपूर रात्री कौन सी है जिस दिल लक्षमन को बूर्चा आई वो भी महत्वपूर नहीं थी जूकि पता था कि बच जाएंगे जिस दिल सीता का आपरण हुआ वो रात्री भी महत्वपूर नहीं थी यही रात महत्वपूर थी यही रात अंतिम यही रात भारी जिसमें भरत, शत्रुगन, तीनों माताएं, गुरुवशिष्ट, ससुर सहाब, सास सब आये हैं कि बस राम लौट शरुआ तदनंतर बैठी सभा उटज के आगे नीले वितान के तले दीप बहुजागे टक्टकी लगाए नयन सुरों के थेवे सब देख रहे थे परिणा मुत्सुक उन भयातुरों के थेवे वह चंद्र लोग था कहाँ चांदनी वैसी प्रभु बोले गिरा का भीर गूढ निदी जैसी जब सबने खाना खा लिया, सबने पानी पी लिया तब भगवान ने सब को बिठा कर पूछा क्या सवाल पहला भरत जैसे आदमी से हे भरत भद्र अब कहो अभीपसित अपना इतनी दूर चल के आये हो बताओ क्या चाहिए सब सजग हो गए भंग हुआ जों सपना एक बात पूछी कि बिटा बताओ क्यूं आये हो तो क्या बोले भरत हे आदे रहा क्या भरत अभीपसित अभीप आप मुझसे पूछते हो कि मुझे क्या चाहिए मुझे तो सब मिल गया भया इसी दिन के लिए तो मेरा जन्म हुआ था पिता जी मर गए मेरे कारण आप जंगल में बैठे हो मेरे कारण सौने के आभूशन पहनने वाली मेरी भावी एक वलकल पहने हुए मेरे कारण जिसके सर पर अयोध्या का राजमकुट होना चाहिए ता उसके सिर पर जटा जूट है मेरे कारण हे आर्य रहा क्या भरत अभीपसित अब भी मिल गया अकंटक राज्य उसे जब तब भी पाया तुमने तर उतले अरण्य बसेरा रह गया अभीपसित शेश तद पिक्या मेरा और मैं इसलिए भरत पर फिदाओं के भरत इतिहास का अकेला पात्र है जिसकी गलती नहीं है फिर भी प्रैश्चित कर रहा है भरत अकेले हैं जिनकी कोई गलती नहीं है उनकी मा की गलती है और वो प्रैश्चित कर रहा है यहीं से राम का लोकतंद्र पारंब होता है कैसे पूरी अयोध्या सोचती है कि के कई अपराधिन है राम उस रात दो काम करते हैं भरत को लोकतंद्र का मंत्र देते हैं और कैकई को स्विकार करके क्षमा का मंत्र देते हैं उन्हें पता था कि अगर भरत लोट भी जाएगा तो जीवन मर मां से बात नहीं करेगा पूरी अयोध्या इनके नाम पर नाराज रहेगी इसलिए जब तीनो मागे पहुँची हैं प्रथम राम भेंटी कैकई राम ऐसे थोड़ी है कि हारे रकी जानते हो कि पहले अपनी बड़ी मा का प्रनाम क रहें फिर सुमित्रा का प्रनाम करें फिर कैकई का प्रनाम करें उनको पता था कि कहकई के बारे में लोगों के मन में अच्छी धारना नहीं है अगर देश के प्रधान मंत्री आपके प्रदेश की मुख्य मंत्री किसी ऐसे व्यक्ति को मिले लें जिसके व्यारे में आपके अच्छी धारना न बन रही हो तो आपकी धालना बदलती है कि प्रधान मंत्री मिले थी मुख्य मंत्री मिली थी इसका मतलब अच्छा है अगर ऐसे व्यक्ति की प्रशंशा कर दें वो तो राम है उनको पता है कि कहके कि मनोदशा कैसी है और कहके ही खुद कहती भी है कहती है बेटे मुझे जो अपराद हुआ है वो किसी से नहीं हुआ है कहते आते थे अभी सभी नरदे ही मातान कुमाता पुत्र कुपुत्र भले ही पर हाए आज यह सुने विरुध विधाता है पुत्र पुत्र ही बनी कुमाता माता क्या कहती है युग युग तक चलती रहे कठोर कहानी थीरग कुल में भी एक अभागिन रानी थूके मुझ परत्रे लोग क्या भले ही थूके जो कोई कह सके कहे क्यों चूके लेकिन एक माद मांगती हूँ राम तेरे दर्बार में जीने न भरत का किन्तु मात्रिपद मुझ से रे राम दुहाई करूं ओर क्या तुझ से तोचे कैसक्षन है अपने ही बेटे को मांग ये राम से कह के ये अपने बेटे के कह एक राम तू सब देता है बेटा मुझे सिर्व इतना दे दे मुझे रानी मत रहने दे जंगल में रख ले भरत की मा बनी रहा बस इसी के लिए तो सब किया तुझ राम ने क्या कहा हे अंब ओ मेरी मां हे अंब तुम्हारा राम जानता है सब इस कारण वह कुछ खेद मानता है कब पिर राम को याद दिलाया के कही तू आधी रात उठके भाग जाता था मेरा सफना देखके कौशल्या से कहता कि मा मैंने छोटी मा का सफना देखा है मुझे छोटी मा के पास छोड़ किया और तुझे गोदी मेले कि कौशल्या मेरा दरवजा खटके आती थी अरी यो कोयल यह तेरा कोयल का बच्चा जाग गया रो रहा है तेरे लिए होने पर बहुदा अर्धरा त्रियंधेरी होने पर बहुदा अर्धरा त्रियंधेरी जीजी आकर करती पुकार थी मेरी लो कुहकुनी तेरा कुहकुराम यह जागा लो कुहकुनी अपना कुहकुराम यह जागा निजमजली मा का सपन देख उठ भागा थोने पर बहुदार धरात्री अंधेरी मैं वही राम तू वही के कई मेरी कि सौ बार धन्य वह एक लाल की माई कौन सौ बार धन्य वह एक लाल की माई जिस जननी हैं जना भरत सा भाई पागल सी प्रभु के साथ सभा चिलाई सौ बार धन्य वह एक लाल की माई सौ बार धन्य वह एक लाल की माई कौशल जैसे लेकर जनक तक सबका वहुमत राम को लोटाने का था लेकिन राम नीती के साथ रहे जन्मत की उपेक्षा नहीं है बरत जैसा भाई पाना लक्षमन जैसा भाई पाना कैसे कैसे चरित्र है भाई एक बरत की पत्नी है मांडवी उनका जिक्री नहीं होता एक हमारी माँ और है उर्मिला उसका जिक्र नहीं होता उर्मिला का कलेजा देखिए मांडवी का कलेजा देखिए जिस दिन लौटने के बाद बरत ने राज्य समाल लिया भाई की पादुकाएं रखकर सिंगासन पर कोशल्या जाग रही थी उन्होंने देखा कि उपर कोई घूम रहा है कि कोई छाया घूम रही है महल में आंते है कुर में तो वो उपर गई तो देखा मांडवी घूम रही थी भरत की पत्नी तो कोशल्या ने पूछा कि बेटा तु सोही नहीं उसने का हाँ मा मैं भी जाग रही हूँ है पहरत सो गया होगा बेटा तो उसके कक्षन चली जा कहा रहा है तो लिए उन्हें काया कि भाइया जब तक जमीन पे सोएंगे भाइया जब तक जंगल में रहेंगे मैं महल में नहीं रहुगा तो अज़्या के बाहर जो नंदी ग्राम दिखता है नहीं दूर वहां उन्हें ने कुटिया बना लिए प्राइमिस्टर ओफिस बना तुझे नहीं ले गया है संकोच में पढ़ी हुई मांडवी ने कहा है मा मैंने तो कहा था आप जंगल में अकेले कैसे रहेंगे कुटिया मैं सेवा कर दूंगी लेचलो और ने का नहीं नहीं बाभी राम भाया के साथ चली गई है तीनों माओं को देखने के लिए कोई नह यहीं रहो उनके जिम्मेदारी हम पर है और शल्याने का बिटा सूजा बुले माँ वो उनकी कुटिया दीख रही है उसमें अभी दीपक जला हुआ है यानि कि वही काम करने है एक बार वो दीपक मंगल हो जाया है तो मैंभी जाकर सोजाओ तो मैंभी जाकर सोजाओ ऐसी मा इस मंचु पर तीन दिन से मेरे पार्शमे आशिरवाद की मुद्रा में शेष्र नागर के प्रतरिदी लक्षमन लाल खड़े है उनके लिए पहली बार एक पंक्ति पढ़ आ हूँ मा कांत जी की उसमन ने कहा कि दुनिया में हर आदमी की परचाई काली है एक राम ही प्रत् हाई है कि बाबा ने अच्छी बात लिखी है कि बारही से निज हित्पति जानी लचमन राम चरण रतिमानी मेरा एक बड़ा प्रियक कवी है बच्चा वो लखीमपुर से आगे गाउं में रहता है ज्ञान प्रकाश अकुल है ज्ञान में चंद बेजा रात सुनिये गा चा लेटते ही करुणा सदन चुप हो गए राम तो लेटते ही करुणा सदन चुप हो गए राम तो लेटते ही करुणा सदन चुप हो गए किन्तु लक्षमन कुछ ऐसा तेज रोए उन्हें रोता देक धरती गगन चुप हो गए बहुत रोए राजवैद आये कोई रोग ने बता सका तो जोतिशी भी करके यतन चुप हो गए और लक्षमन कैसे चुप हुए रोते हुए गुरु ने उठाया और लखन को राम के चरण में लिटाया तो लखन चुप हो गए और वो नोवेडा वाले अमने परसों बताये ते आपको कि कुमार जी अपने अपने राम करानी है अनका क्या हो गया और छोटे बाई से मुकदमा चला था जमीन का वो जीत गया वाह राम की कहानी सुनेंगे भाई पर मुकदमा करके नेतिकता को कोई कुवा भी ना मिले जिसमें डूब के मर जाए दूसरी मा हमारी मा समित्रा लक्षमन पूछने के लिए गए कि मां मैं आयोध्या में रहूं या भाया जंगल जा रहे उनके साथ चला जाओं माने क्या का आयोध्या कोण्य के वप्या लडें जो पर राम Siyaaa बन जाएं सुमित्रा जैसी मान लक्ष्जमन जैसाकियारा सा बच्च्चा कहती बेटा जो पर राम Siyaaa बन जाएं आवद तुमार काम कचुनाईं तुम्हार क्या काम है जहां राम है, वहीं है फिभ्यार। हवद तुर्मार काम को चुनाई और राम तो फिर भी हमारी माख के साथ है सिता के एक सतसंग है, एक स्ने की डोर है, माना की ग्रहस्त में नहीं है, ट llev किक दूसरे की ऊंतो रहे, और यहां पती पत्नी बैटे हो तो वो इस बात को मैसूस करेंगे जो 20 वर्ष 25 वर्ष बिता चुके हैं एक समय आता है जब आपका कोई प्रेम का बहुत ज्यादा दोर नहीं होती एक दूसरे के सहाचरे की होती है कि रहनी चाहिए यहीं और पती को भी लगता है यह रहनी चा करदेता है एक तुम्हारा होना क्या से क्या करदेता है बे जुबान च्छत दीवारों को घर करदेता है अनुमरी माता और मिला तो अकेली हैं उन्से तो पूछा भी नहीं गया है कि अनुमति लीजाए के निली जाए एक दृश्य है चित्रकूट में जहां पहली बार उर्मिला, मांडवी और शुत्कीर्ती आई हैं अपनी सास के साथ राम को मनाने तो सीता तो बड़ी बहन है बड़ी बहन है छोटी बहनों का हित समझती है लड़कियों में होता है कि छोटी की बाद समझ लेती है माता पिता कि अवश्रक्ता नहीं होती है खुदी कर देती है सीता समझ गई है कि उर्मिला आई है और संकोच में अपने पती से मिली भी नहीं रही है और लक्षमन इतना संकोची है कि भी नियरमिला से तो भावी ने बुला के का कि बिटा इधर आओ लग्षमन का जी भावी तो मेरी कुटियां में बिटा फूलों की डाली रखिए हो जरा डाली उठाला उठाला उट्ड़ा बनानी ए देवतावों के लिए उनको पता है कि उनकी कुटियां अर्मिला बैठी है उन्हें लगा इस बहाने ही दोनों थोड़ा मिल लेंगे उत्सा में भरे हुए लक्षमन की भावी का काम करने जाना हुँ हखट-खट-खट-खट-खट पहुँचे जैसे ही जौपडी का दर्वाजा खोला रंदर गुसे देखा और मिला सोचके देखिए क्या बीती होगी जिससे बिना बात किये चले आए जिससे बिना अनुमत ही लिए चले आए सब्त पेदी के साथ फेरों में जिसके साथ शपत खाई थी कि तरह साथ नहीं छोड़ूंगा राम के अनुराग में जिसे छोड़ कर चले आए वो उर्मिला और जिसने अपनी बड़ी बहन सीता को आदर्श माना और इस बात को स्वीकार कर लिया कि कोई बात नहीं चले गए तो कोई बात नहीं वो लक्षमन दोने दूसरे के साथ कैसे सामने आये हो कि उर्मिला खड़ी हुई, मुस्कुराई है रोई नहीं उन्हें आयसा नहीं किया, वो खड़ी होई और मुस्कुराई है और मुस्कुराकर क्या बोली मेरे उपवन के हरिण मेरे बाग के हिरन क्या बढ़िया बात कहिए कलकत्ता वालो मेरे बाग के हिरन मेरे उपवन के हिरन आज बन चारी मेरा हिरन आजकल जंगल गुम रहा है और अगली पंक्ति क्या बोली इस पर आप माता और मेला को याद करना मेरे उपवन के हिरन आज वनचारी मैं बांध नलूगी तुमें तजो भैभारी छोड़ो दरो मत मैं तो देखने आई यू कि मेरे उपवन में जो हिरन खेलता था वो जंगल में कैसा कूद रहा है उनका मन बढ़ा कर रही है और लक्षमन ने भी कितनी अदबुद बात कही लक्षमन ने कहा कि तुम मेरी केवल पत्नी नहीं हो इस पर भी लक्षमन को तारीब देना अशिरवाद लेना उनसे कि हम उन्हें स्मरन कर रहे हैं लक्षमन ने कहा कि भावी की बहिना तुम तुम केवल पत्नी नहीं हो तुम जगत जन्नी भारतेश्वरी सीता की छोटी बहन हो उनके योग्यवर है राम तुम जगत जन्नी की छोटी बहन का पती बन सकूँ मैं उस योग्य बनने के लिए जंगल में आया हूँ आज ताकि मैं तेरे योग्य बनने भावी की भगनी तुम केवल अर्थ नहीं मेरे उपभोग तापने दो बन में कुछ मुझ को बनने दो केवल निज्योग के मुझे थोड़ी कपस्या करने दो अपने लायक बनने तुम तो कौन हो मेरी पत्नी थोड़ी हो तुम तुम पहले सीता की बहन हो खांदान और मैं केवल राम के पीसे चलने वाला एक लड़का मुझे इस लायक तो बनने दो कि सीता माता किसी को परिचे कराएं और कहें कि ये मेरी छोटी बहन का पती है और लोग भी कैसे कैसे भाई छोड़िये पत्नी छोड़िये पिता छोड़िये माता छोड़िये शत्रू भी कैसा भाई इस कहानी का तो विलेन भी कितना खुबसूरत है कितना कमाल का विलेन है उत्तम कुल पुलस्त मुनिनाती पुलस्त का नाती है भगवान शंकर का अनन्य भक्तव दशक ग्रीव दस सिर नहीं है उसके ये सम्मित है वे जो राम लीला में लगा देते हैं दस दिमागों के बराबर का आई क्यू है जिसके उपर दस सिरों की करपा चलती हो दस काम एक साथ करता हो दस तरह से सुचता हो उसका नाम दशानन है दस सिर वाला है नो ग्रह उसके चरणों में लेटे हुए शनी के उपर तो पैर रखे बैठा है फिर भी राम से हार गया क्यों हार गया कारण बताता हूँ राम इच्छाओं से मुक्त हैं रामन इच्छाओं के पाश में बदा हुआ फिर जागना की रामन मनुश्यों पर राज्य करता है राम मनुश्यता पर राज्य करता है आपको पता है कि जब भगवान ने युद्ध शुलू किया तो पूजा की राम ने कहा जामवंध से जामवंध सबसे सीनियर हैं वो भी ब्रह्मा जी के पोते हैं रावन के दादा जी के दोस्त हैं पुलस्थ मुनी के नाना के कहा कि प्रभू माराज जामवंध जी मैं युद्ध करने जा रहा हूँ उससे पहले मैं पूजा करना चाहता हूँ जामवंध ने कहा करिए माराज तो बोले मेरे आराध्य तो शंकर हैं शंकर राम की पूजा करते हैं राम शंकर की पूजा करते हैं इस कहानी से बड़ा समनवे किसी का नहीं हो सकता। जामवंत ने का पूजा कर लीजे माराज। बोले मुझे एक ऐसा पंडित चाहिए। जो शैव हो शिवकुमानने वाला। और मैं वैश्नम हूँ, तो वैश्नम भी। उन्होंने कहा कि इस जंगल में इस युद्ध क्षेत्र में ऐसा कोई पंडित कहां मिलेगा भगवान। तो उन्होंने का पूजा कैसे होगी फिर। जो जामवंत ने का एक पंडित मेरे ध्यान में है। पर वो आपका पुरोहित बनेगा नहीं। बोले कौन। बोले पुलस्तमुनी का नाथी महारती रावन। वो शिव का भक्त है और वैश्णों भी है। उससे करा लीजिए। सोचिए जिसको हराने जा रहे हैं उससे पूजा। राम ने जामवंत से का कि भाराज पूछ के तो आईए। अगर महापंडित रावन आज्या देदें इस यग्य के लिए तुम्हें कर लो। रावन को पता चला कि जामवंत बुलाने आए हैं। रावन ने अपने सैनिकों से का कि जैसे ही दादा जामवंत आएं, कोई उनसे प्रशन ना करे। उन्हें बस महल का मार्क दिखा दे हाथ जोड़के सब चरण छुएं। जामवंत पहुंचे रावन किले के द्वार पर चरण छुने आया। कहा कि पितामे मैं आपको प्रणाम करता हूं। मैं धन्य हुआ कि आप अधारे। जामवंत ने कहा है कि मैं बहुत प्रसंद हुआ तुम्हारी अतिति सेवा देखकर बिठाया पूछा कैसे आये हैं। जामवंत ने कहा हमें कि इच्छा लेकर तुम्हारे पास आया हूं। एक मेरे साथ दो जिजमान हैं। वो एक यग्य करना चाहते हैं। युद्ध शुरू करने के लिए। उन्हें एक ऐसे पंडित की आवश्यक्ता है जो शैव भी हो और वैश्नों भी। तुमसे अधिक गुणी व्यक्ति तो प्रत्मी पर नहीं है। क्या उनका पुरोहित बन सकोगे। क्या पूचा रावन ने पहला क्या करेक्टर है वाह। रावन ने कहा जहां तक मुझे सूचना है। आपके दोनों यजमान अयोध्या के निर्वासित राजकुमार राम और लक्ष्मन तो नहीं है। जामन्त ने कहा हाँ दश्ख्रीश वेही दोनों हैं। क्या पस्विकार करेंगे। उसने 낮क्री फिर बोला। क्या उनके य्ज्ञ्ज्न क्या उद्धेश्य है लंका वीजय। जामन्त ने का हाँ उनका यही हॉद्धेश्य है। क्या आप स्विकार करेंगे। उसने का मैं तो जिग्यासा के लिए पूछ रहा था अन्ने था द्वार पर आकर किसी पंडित से कोई यग्य के लिए कहे अस्विकार करना उसका धर्म ही नहीं है मैं आपके साथ चलूँगा और उनका यग्य कराऊंगा कि आप जम्मंत ने कहा कि क्या महूरत निकला भुष्भया उसने रवग्र हो बुलाया को बुले इढ़ बेठ तू इढ़ थे ख़ुजडित तू इढ़एठ तू पर अपने हाथ में ता तू मिनिस्टर अश्टेट तू फुल कैविनेट बता कितने बजे गुला जी सुवेश साड़े पांच बजे ब्रह्म महुरत में जिसमें हम पैदा हुए तो उसने का ठीक है साड़े पांच बजे का महुरत निकला मैं पांच बजे आजाओंगा जामवद ने का आचारे आचारे होगे अब तो रावबन आचारे पूजा के लिए क्या विवस्था करनी है क्या समगरी लओंगा उसने का आपके यजमान मेरे यजमान जंगल में है अगर यजमान के पास पूजन सामगरी न आ हो तो पंडित का धर्म मनता है कि वो पूजन सामगरी ले के आए तो मैं ले के आऊंगा उसने अपने पुत्र मेगनाथ को जगाया इंदर जीत को और कहा बेटा अशोक वाटिका जाओ अशोक वाटिका जाओ और सीता से काओ मैं उसे मिलना चाहता हूँ एक विशेश प्रियोजन है थोड़ी दिर बाद खुद पहुंचा और कहा सीते तुमारा पती राम लंका विजय का यग्य कर रहा है उसके पास पुरोहित नहीं है कल सुभह मैं उसका पुरोहित बनूँगा लेकिन एक विवाहित व्यक्ति की पूजा अधूरी है अगर उसकी पत्नी उसके पार्शुमें ना बैठे चुकि तुम उसकी पत्नी हो तो सुभह ये इंद्रजीत रत लेकर आएगा तुम इसनान करके नया वस्त्र पहन कर इस रत में बैठ जाना चुकि मेरे यजमान की पूजा पूर्ण होनी चाहिए मैं पूर्ण पूजा का पुरोहित नहीं हूँ और कहा कि तुम्हारी लंका से मुक्ति केवल पूजा तक की है पूजा होते ही उठना और इसी रत में बापिस बेठ कर रशोक वाटिका में आ जाना क्या तो सीता क्या राम और क्या रावन क्या कहानी है तुम्हे यही हुआ शिवलिंग की स्थापना हुई बालुका की मृत्ति से एक विग्रह बनाया राम ने अपने उजस्वी हातों से राम आजान उबाहु हैं गुटने तक हात आते हैं उनके यह पुरुशोत्तम का लक्षन है महराना कुम्भा वे भी आजान उबाहु थे कभी कुम्भा लड के किले में जाईए तीन फिट का शिवलिंग है नीचे बैटके अपने ही हाथ से लोटे से रुद्रा भिशेक करते थे विना उठे विभी सुरेवन्शी थे ताम आजान उबाहु थे उन्होंने अपने बड़े बड़े हातों से शिवलिंग तयार करा धोती पहने हुए तलक लगाये हुए तेजस्वी रावन पहुचा राम और लक्षमन ने आसन से खड़े होकर अपने फुरोहित को प्रणाम करा आचारे मैं दश्रत का पुत्र राम अपने छोटे भाई लक्षमन के साथ आपको प्रणाम करता हूं तो नोंने पैड़ चुए रामण के और कहा कि आचारे आसन ग्रहन करिए आचारे ने पूझन प्रारंब किया अंगनबदी घूंगावाए अब ये की पत्नी कहां से आए आचारे ने पूचा राम से मेरे यजमान विवाही थे राम ने कहा हाँ आचारे में विवाहित हूँ अपनी धर्म पत्ने से कहिए कि वह आपके पार्ष में आकर बैठे राम ने कहा आचारे मेरी धर्म पत्नी मेरे साथ नहीं है तो जामवंत ने कहा आचारे अब पुजा कैसे होगी बोले पिता में मैंने आप से कहा था कि किसी यजमान के पास अगर सामंकरी किसी भी तरह की पूरी ना हो कोई विवस्था पूरी ना हो तो आचारे का धर्म है कि वो पूरी विवस्था बना के लाए बेटा इंडरजीत यजमान की पतनी को उनके पार्ष में स्थापित करो आप अहारण गई हुई मा अमारी जगत जन्नी भारतेश्ष्वरी पार्ष में बैठी पूजन प्रारंब हुआ सारी अर्चना हुई और पूजन के बाद रावन ने कहा कि मैं आप दोनों यजमानों को आशिरवाद देता हूँ कि आप दोनों जिस संकल्प के कारण ये पूजा कर रहे हैं आज सारे देवता उपस्थितों कर आपके संकल्प को पूर्ण करें मैं आशिरवाद देता हूँ हमारे गाओं में गीत गया जाता था बना पुरोहित राम चंदर का जैका वर्दे आया जब चलने लगे तो राम ने पूछा बुले आचारे दक्षिना तो आचारे हसा बुला त्रेलोक्य की संपदा आपके आचारे के पास है कुबेर का रत आपके आचारे के पास है ऐसे मेरा वनवासी मुझे क्या दक्षिना देगा मेरा यजमान तो रामने काया कि मैं रगवंशी हूँ दक्षिना के बिना पूजा कराना मेरे लिए निश्फल हो जाएगा आप दक्षिना तो मांगिए तो रावन ने काया कि मैं आपसे समय पर दक्षणा मांग लूँगा राम ने का उस समय में देने योग कि बचा या ना बचा आचारे बता तो दीजिये कि दक्षणा क्या है आचारे ने दक्षिना मांगी उस पर रावण को भी राम की तरफ से प्रेम भीजा जा सकता है आचारे ने कहा मेरी दक्षिना यही है कि आचारे का जब अंतिम समय आए तो दोनों यजमान मेरे सामने उपस्थित रहें एक अंतर समझ लेना राम और रावण में आप ढूना आपके अंदर रावणे की राम है राम के पास जो है वो परियाप्त है और रावण को जो प्राप्त है वो परियाप्त नहीं है रामण के पास पंच कन्याओं में पूजित हमारे मेरट की पंच कन्याओं में सबसे सुन्दर इस्त्री मंदोदरी जैसी सती मां उनकी पत्नी है लेकिन उसके बाद भी जंगल में घूमते हुए एक तपस्वी की वलकल पहने हुए यूती को अपनी रानी बनाना चाहता है शाम धल लही है सूरज डूबने वाला है और अगवणशी राम उदास एक पत्थर पर बैठे हुए कि इतना रक्तुपात क्यों हुआ दुखी है राम लाशों को देखकर मंदोदरी गई कमांडों खड़े हुए उनको रोकने के लिए लेकिन देखा कि माता मंदोदरी आ रहे हैं तो फुलिस वाले हट गए वानर हट गए पीछे से पहुँची चिंताग्रस्त राम ने अचानक एक इस्त्री की छाया देखी जो पैर के असपास आ रही है राम सचेथो कर उठे और पलट कर कहा कि देवी मैं आपको प्रणाम करता हूँ इस निर्जन रणक्षित्र में आप कौन हैं मंदोदरी ने कहा हे राम मैं रावन की दुर्भग गिशाली पतनी मंदोदरी हूँ राम ने कहा मा मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ आपका पती बड़ा तेजस्वी था महा ज्यानी था उच्चकुल में पैदा हुआ था ब्रह्मा का वन्शज था लेकिन उसने अनीत ही की थी इसलिए मुझे उसको मारना पड़ा मैं आपके शोक के लिए एक शमा चाहता हूँ मंदोदरी ने कहा मैं इसलिए नहीं आई कि मैं तुम्हे कोसूं राम ने पूछा पिर किसलिए आई मा मंदोदरी ने कहा मैं देखने आई थी कि जिसने पूरी दुनिया पराजित कर दी जिसने तेरे पूरवज मानधाता तक को स्वर्ग में जाके चुनोती दे दी जो कुबेर को कालर से पकड़के नीचे ले आया उस महाँ पराक्रमी को हराया किसमे ऐसा उसमें क्या है जो मेरे पती में नहीं था तो राम ने पूछा कि माँ आपको पता चला क्या है बुले हाँ पता चल गया आने से पहले ही पता चल गया राम ने पूछा क्या अंतर है बुले राम एक मेरा पती था जो मेरी जैसी सुदर्शना होते होई भी तेरी पतनी चाहता था एक तू है कि पीठ पर से भी परिस्त्री की चाया पढ़ियत उठकर खड़ा हो गया है ये उसमर तुझ में आने करें